मैं अपने इस वीडियो में आज दो important topics discuss करने वाला हूँ एक तो EFTA और European Union का relation और दूसरा एक नहा तर्म सायद वो आप लोगों ने सुना भी ना हो especially वो ध्यान दे जो UPSC और SSC की preparation कर रहे हैं किसी अच्छे exam के गर आप preparation कर रहे हो तो आज का session आपके लिए बहुत important है एक टर्म होता है सेंजेन वीजा या सेंजेन एरिया भी आप कह सकते हो ये उन देशों का एक group है एक association है जिन में से अगर आपने किसी एक देश का भी वीजा पा लिया तो बाकी इस group के जितने members countries हैं आप सब में घूम सकते हो European Union में जो 27 सदस हैं अगर आप किसी एक भी group के member में वीजा पा लेते हो तो आप उस पूरे group में घूम सकते हो, group के देशों में जा सकते हो, कोई वीजा अलग से नहीं लगता उसी को बोते हैं सेंजेन वीजा तो याद रखिए जो EFTA के जो चार सदस से हैं वो European Union के तो सदस से नहीं है बट इस सेंजेन वीजा वाले group के members हैं इसलिए इन चारों देशों को जिनमें स्विजर लैंड, लेंजिस्टीन, आइसलैंड और नॉर्वे आते हैं इन चारों को कुछ privileges मिल जाती हैं तो एक तो ये section हमने बता दिया कि भाया ये जो चार देश हैं EFTA के ये European Union में तो नहीं आते हैं बट सेंजेन वीजा ग्रूप में आते हैं अब एक और point note करिएगा चार ऐसे भी देश हैं जो European Union के सदस से तो हैं वो चार देश कौन से हैं रोमेनिया, बलगेरिया, साइप्रस और आइसलेंड आयरलेंड फिर से सुनिये आयरलेंड, साइप्रस, बलगेरिया और रोमेनिया ये चार ऐसे देश हैं जो European Union के मिंबर तो हैं बड़ सेंजेन वीजा ग्रुप में नहीं आते हैं ठीक है, ये सिशन बहुत important था, खासकर UPSC experience के लिए मैं बार बार बोल रहा हूँ आपके paper में ऐसे बेशन बहुत बार पूछे जाते हैं आपको ये information कैसी रगी, comment करके ज़रूँ